आपकी मनपसंद recipe white sauce pasta. आज जो रेसिपी मैं लेके आया हूँ आप लोगों को बहुत ही पसंद ये पहले से ही है। सबसे ज़्यादा अगर आज रेस्टोरेंट में या कैफ़े में जाओ तो सबसे पहला ऑर्डर होता है pasta. आपके बच्चों की भी पसंद होती है और आपकी भी। तो नमस्कार, कैसे मेरे स्वाद के शौकीन मित्रों, मैं राज पुंडीर और आज आपके जो रेसिपी लेके आया हूँ मैं बता चुका हूँ रेसिपी का नाम। pasta बेसिकली एक इटालियन डिश है। इटाली के अंदर या फ्रेंच रीजन में लोग इसे मेन कोर्स में खाते हैं। White sauce pasta बनाएंगे और बातों बातों में बताएंगे पास्ते के बारे में कुछ चीज़ें। सबसे पहले एक पतीले में रख देंगे पानी और पानी को कर देंगे बिल्कुल गर्म। जैसे पानी में उबाल आ जाए फिर जाने देंगे अंदर इसके pasta. मेरे पास यहाँ पे पैने pasta है और यहाँ पे थोड़ा सा ऐड कर देंगे रिफाइंड ऑयल। तो साथ साथ में इसके लिए मैं आज आपको स्टार्टिंग से बताऊंगा, white sauce भी बना के दिखाऊंगा। तो white sauce बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया 30 ग्राम मैदा, 30 ग्राम ही बटर, ये तेज़पत्ता, लविंग और साथ में जायफल यानी नटमेग और एक अनियन। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि एक पैन में लेंगे दूध। 1 लीटर दूध मैंने यहाँ पे लिया। पैन के अंदर में दूध को हमने उबाल देना है। ये देखिए अनियन के अंदर हमने लविंग को इस तरह से फंसा देना है जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ। और उसके बाद इसे जाने देंगे दूध के अंदर। ये तेज़पत्ता और ये प्याज जिसमें हमने लविंग को लगाया था। दूध उबलता रहेगा तब तक इसके लिए बनाते हैं रू। रू बनाने के लिए एक पैन में 30 ग्राम बटर मैंने डाला। बटर जैसे ही हल्का मेल्ट हो जाए उसके बाद डालेंगे इसमें 30 ग्राम मैदा। वाइट सॉस बनाते समय आपने इस बात का ध्यान रखना है कि बटर और मैदे की क्वांटिटी हमेशा इक्वल होनी चाहिए, तभी बहुत ही बढ़िया क्रीमी और एकदम से स्मूथी आपके लिए वाइट सॉस बनके तैयार होगा। बटर हमारा यहाँ पे मेल्ट हो चुका है। अब इसमें ऐड कर देंगे 30 ग्राम मैदा। मैदा डालने के बाद हमने बटर और मैदा को भूनना है, यानी इसको सौते करना है, मिक्स करना है कम से कम 4 से 5 मिनट तक। रू हमेशा दो टाइप की होती है, एक होती है वाइट रू, एक होती है ब्राउन रू। ब्राउन रू को अगर हम ज़्यादा देर तक ब्राउन रू तब होती है जब हम रू को यानी मैदा और बटर को काफ़ी देर तक भुनेंगे, लेकिन वाइट सॉस में हमेशा यूज होती है वाइट रू। तो हमने मैदे को बटर के साथ में इतना भूनना है कि एक बढ़िया सी खुशबू आ जाए, मैदा कच्चा ना रहे और रू का कलर भी हमारा वाइट रहे। ये देखिए हम इसे कंटिन्यू भूनते जा रहे हैं। आपने इसे चलाते रहना ताकि ये नीचे ना लग जाए। और अब आप देख सकते हैं कि एक अच्छी सी इसमें खुशबू जो आ रही है मैदे की भूनने की। उसके बाद ये रू रेडी हो चुकी है, दूध भी उबल चुका है और दूध के अंदर जाने देंगे रू जो हमने अभी बनाई थी। और इसे घुमाते रहेंगे, ये देखिए इस तरह से विस्कर से, क्योंकि इसे कंटिन्यू घुमाना है। अगर आप घुमाओगे नहीं तो इसमें बन जाएंगे लम्स और आपकी सॉस में एकदम अलग सी दिखेगी। अब आप देख सकते हैं कि रू हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है।
नटमैग लेंगे, एक नटमैग को घिस देंगे इसके ऊपर। नटमैग का और तेज पत्ते का, लविंग का, प्याज का जो फ्लेवर इसके अंदर से आएगा बहुत ही बढ़िया फ्लेवर अब आप देख सकते हैं। और इसमें यहाँ पे ऐड किया हमने सिर्फ ऑरेगानो। आप चाहो तो क्रश ब्लैक पेपर, नमक और थोड़ा सा चीनी भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं सॉस को बना के अलग रख दूंगा। जब pasta बनाएंगे, कोई चीज़ बनाएंगे, उस टाइम हम इसमें सीजनिंग ऐड करेंगे। सॉस की कंसिस्टेंसी देखिए कितनी बढ़िया है। फिर एक स्टेनर में इसे छान देंगे। नहीं सॉस हमारा पतला है ज़्यादा, नहीं गाढ़ा, एक क्रीमी स्ट्रक्चर, एकदम स्मूथी स्ट्रक्चर इसका बन के तैयार हो यहाँ पे। तो white sauce pasta के साथ में मैंने आपको वाइट सॉस की भी रेसिपी दिखा दी है। ये देखिए कितने एकदम स्मूथनेस देख रहे हैं आप सॉस की, कितना स्मूथ है एकदम सॉस हमारा वाइट सॉस, इसे bechemal sauce भी कहते हैं, जैसे मैंने आपको बताया। तो मैंने आपको बताया कि बीच बीच में ये देखिए आप इसे स्टेनर से घुमा सकते हैं, विस्कर से। थोड़ा सा बटर डाल देंगे ऊपर से। इधर हमारा pasta बॉइल्ड हो चुका है। pasta को भी हमने छान देना, अब एक जाली के अंदर इसे छान देंगे। आप चेक कर सकते हैं pasta हमारा कुकड हुआ है या नहीं। pasta बिल्कुल कुकड हो चुका है हमारा। और हम इसे स्टेनर में छान देंगे। ये देखिए इस तरह से छानने के बाद हम इसमें क्या करेंगे, ठंडा पानी खोल देंगे। आप चाहो तो चिल्ड वाटर भी इसके अंदर डाल सकते हो, ये हमने ठंडे पानी से भी इसे वॉश कर लेना है ताकि pasta चिपके ना। और थोड़ा सा इसके अंदर डालेंगे रिफाइंड ऑयल और इसे मिक्स कर देंगे बढ़िया से ताकि pasta आपस में चिपके ना या टूटे ना। तो अब हमारे pasta भी बिल्कुल बॉयल हो चुके हैं, वाइट सॉस भी हमारी बिल्कुल साथ में तैयार है। और अब बनाते हैं white sauce pasta. ये मैंने यहाँ पे पैने pasta लिया हुआ था। एक पैन में थोड़ा सा बटर लेंगे। आप चाहो तो यहाँ पे गार्लिक यूज कर सकते हो, मैं गार्लिक इसमें ऐड नहीं कर रहा हूँ। मेरे पास कटी हुई वेजिटेबल है, ब्रोकली है, yellow red green bell pepper है, मशरूम है, और ये थोड़ा सा मैंने इसके अंदर ऐड किए कॉर्न। आप चाहो तो ग्रीन पीस ऐड कर सकते हो, कैरेट ऐड कर सकते हो, बीन्स ऐड कर सकते हो, जो भी आपका मन है वो वेजिटेबल आप इसमें ऐड कर सकते हो। फिर ऐड करेंगे pasta. 1 से 1.5 मिनट तक मैंने क्या किया कि पहले वेजिटेबल को सौते किया, फिर इसके अंदर pasta को ऐड कर दिया है और अब करेंगे इसकी सीजनिंग। तो सीजनिंग में ऐड करेंगे सबसे पहले इसमें नमक स्वाद अनुसार हमेशा, फिर थोड़ा सा ओरेगानो, क्रश ब्लैक पेपर, थोड़ा सा वाइट पेपर, और इसको कर देंगे बढ़िया से मिक्स। 1 से 2 मिनट तक इसे हमने टॉस करना है। फिर इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे हम वाइट सॉस जो हमने अभी बनाई थी। वाइट सॉस आपने इतनी क्वांटिटी में डालनी है कि आपका pasta की जो सॉस है ना तो ज़्यादा रनी हुई नहीं ज़्यादा थिक, क्योंकि अभी इसके अंदर ऐड होगा थोड़ा सा फ्रेश क्रीम। अगर आपको लगे कि सॉस थोड़ा थिक है तो आप हल्का सा मिल्क भी यूज कर सकते हैं। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे डाली है फ्रेश कुकिंग क्रीम, थोड़ा सा पार्मेजन चीज़, और थोड़ा सा शुगर पाउडर, ताकि हल्की सी white sauce pasta में एक स्वीटनेस जी होती है वो बनी रहे। और एक कर देंगे अब इसमें ऊपर से add chop parsley, chilli flakes. Chilli flakes इसमें ऑप्शनल है, आप चाहो तो बिना चिली फ्लेक्स के भी बना सकते हैं। अब आप देखिए इसको कर देंगे बढ़िया से मिक्स और फिर करेंगे गर्मा गर्म pasta सर्व। तो एक प्लेट हमने ले ली है, प्लेट के अंदर pasta को सर्व करेंगे और इसके साथ में दूंगा मैं 2 पीस गार्लिक ब्रेड के। तो इतनी बढ़िया खुशबू इस पास्ते के अंदर से आ रही है, मन कर रहा है कि फटाफट से स्पून लेके अभी खा जाऊं। तो आज की बेहतरीन रेसिपी pasta आपके सामने बिल्कुल बनके तैयार है। गार्निश कर देंगे ऊपर से इसमें chopped red yellow bell pepper की और साथ में थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और कटी बारीक चॉप पासले की और ये पार्मेसन चीज़, और साथ में दे दी मैंने इसके 2 स्लाइस गार्लिक ब्रेड के। तो ये देखिए कितनी सुंदर और डिलीशियस लग रही है।
अगर आपको हमारी आज की ये बेहतरीन रेसिपी white sauce pasta पसंद आई है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा करें वीडियो को लाइक, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको हमारी रेसिपी कैसे लगी। इसी तरह की नई नई रेसिपी देखने के लिए चैनल को करें सब्सक्राइब, ताकि आने वाले वीडियो का सबसे पहले आपको मिले नोटिफिकेशन और आप देखें हमारी आने वाली वीडियो। तो thank you so much. आपका दोस्त राज पुंडीर, टेक केयर। ये मेरा नहीं, आपका अपना यूट्यूब चैनल फूडनामा कुक chef raj pundir है और आप इस चैनल को बड़ा प्यार दे रहे हैं, बड़ी वीडियो को लाइक कमेंट आ रहे हैं लोगों के, आप सबके सहयोग से। इसी तरह की नई नई वीडियो मैं आपको दिखाता रहूँगा, तो कंटिन्यू देखते रहे रेसिपियाँ। तो thank you so much. आपका दोस्त राज पुंडीर।